Healthy pregnancy. गर्भावस्था के दौरान हर कोई चाहता है उनकी प्रेगनेंसी हेल्दी हो और उनका बेबी स्वस्थ हो। अगर आपको भी गर्भावस्था के दौरान ये पांच लक्षण दिखते हैं तो इसका मतलब है आप और आपका बेबी हेल्दी है। साथ ही इस वीडियो के अंत में हम कुछ ऐसी चीजें, कुछ ऐसे टिप्स आपको बताएंगे जिनकी मदद से आप अपने प्रेगनेंसी को हेल्दी बना सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Baby Care Family पर। आज की वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक जरूर देखिएगा। तो आइए अपनी वीडियो को हम फटाफट से शुरू करते हैं। तो आइए जानते हैं हेल्दी प्रेगनेंसी के वो पांच लक्षण कौन-कौन से हैं। नंबर वन, अल्ट्रासाउंड। जब आप अपनी प्रेगनेंसी का पहला अल्ट्रासाउंड कराते हैं, जो होता है पांचवें हफ्ते के बाद, और उस अल्ट्रासाउंड में आपके बेबी की हार्ट बीट्स क्लियर आ जाती है, तो ये पहला साइन होता है जो बताता है कि आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी है। साथ ही पहला अल्ट्रासाउंड जब आप कराते हैं तो उसमें बच्चे का वजन और बच्चे कितने वीक्स की आपकी प्रेगनेंसी है, ये सारी चीजें पता चलती हैं। साथ ही बेबी कहाँ इम्प्लांट है, आपकी प्रेगनेंसी वंस है, ट्रिपल है या ट्विंस है, ये सारी चीजें आपको पहले अल्ट्रासाउंड की मदद से पता चलती हैं, जो आपको कराना होता है पांचवें हफ्ते के आसपास, यानी कि डेढ़ महीने में। नंबर टू, आपके पेट का आकार सही समय पर और सही तरीके से बढ़ना। क्या आप जानते हैं गर्भावस्था के दौरान आपके पेट का आकार धीरे-धीरे बढ़ता है, मगर आपके पेट का आकार हर महीने थोड़ा-थोड़ा बढ़ता है। तीसरे महीने में जो आपका पेट है वो हल्का सा दिखता है, मगर और किसी को इसके बारे में पता नहीं चलता, मगर आपको पता चल जाएगा कि आपका पेट हल्का सा बाहर आया है। साथ ही फिर जब चौथा महीना होता है तो थोड़ा सा पेट और बाहर आता है। जब पांचवा महीना होता है तो पेट थोड़ा-थोड़ा करके दिखने लगता है। छठा महीना, सातवां महीना, आठवां महीना और नौवां महीना, अगर आपके पेट का आकार सही तरीके से बढ़ता है तो ये भी एक निशान होता है आपकी हेल्दी प्रेगनेंसी का। अगर आप में ये लक्षण दिख रहे हैं तो इसका मतलब है आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी है। नंबर थ्री, महिला का वजन सही तरीके से बढ़ना। प्रेगनेंसी के तीनों तिमाही में महिला का वजन धीरे-धीरे बढ़ता है। हो सकता है पहली तिमाही में आपका वजन ना बढ़े, हो सकता है आपका जो वजन है वो दूसरे या तीसरी तिमाही में बढ़े, मगर पूरी प्रेगनेंसी में अगर आपका वजन 10 किलो से लेके 12 किलो के बीच में है तो इसका मतलब है कि जो आपकी प्रेगनेंसी है वो स्वस्थ प्रेगनेंसी है, आपका बच्चा हेल्दी है और आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी है, आपकी प्रेगनेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। जब हमारी प्रेगनेंसी में कोई भी कॉम्प्लिकेशंस नहीं होते हैं तो हमारी नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस बढ़ जाते हैं। कई बार जो महिलाओं का वजन है वो तीसरी तिमाही में भी बढ़ता है। हो सकता है आपका जो वजन है वो पहली तिमाही में ना बढ़ रहा हो, दूसरी में भी नहीं बढ़ रहा हो, मगर तीसरी तिमाही में जो आपका वजन है वो एकदम से बढ़ जाए तो आपको चिंता करने की या घबराने की जरूरत नहीं है। नंबर फोर, जब भी आप डॉक्टर के पास अल्ट्रासाउंड कराने जाते हैं, अगर आपके बच्चे का वजन आपकी प्रेगनेंसी के हफ्तों के अकॉर्डिंग सही तरीके से बढ़ता है तो ये भी एक साइन होता है जो बताता है कि आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी है। इसी के साथ अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में बच्चे का वजन, बच्चे की हार्ट बीट्स और बच्चे की मूवमेंट अगर सही रहती है तो ये हेल्दी प्रेगनेंसी का एक साइन होता है। नंबर फाइव, जब भी आप डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर्स आपके टेस्ट करते हैं, यानी कि आपका बीपी टेस्ट करते हैं, आपका हीमोग्लोबिन लेवल टेस्ट करते हैं, आपका यूरिन टेस्ट, आपका प्रोटीन टेस्ट, आपका बीपी, ये सारी चीज़ें जब आपकी टेस्ट की जाती हैं, आपका वेट चेक किया जाता है और सारी चीज़ें नॉर्मल आती हैं, सही आती हैं, तो ये भी हेल्दी प्रेगनेंसी का एक साइन होता है। अगर ये सारे लक्षण आपके अंदर हैं तो आप बहुत ही आसानी से पता लगा सकते हैं कि आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी है और आपकी नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस ज़्यादा हैं। इसी के साथ बच्चे की जो हलचल है वो चौथे महीने के आखिरी हफ्ते से आपको महसूस होती है और धीरे-धीरे करके जो हलचल है वो सही से आपको महसूस होती है। आप बेबी की जो मूवमेंट है, बेबी की जो हलचल है उसे काउंट करके रखते हैं और वो बिल्कुल सही रहती हैं, तो ये भी हेल्दी प्रेगनेंसी का एक साइन होता है। अब हम बात करेंगे कि हेल्दी प्रेगनेंसी के लिए आपको क्या करना चाहिए। अगर आपके अंदर इनमें से कोई भी लक्षण दिखाई नहीं देते हैं या आप चाहते हैं कि आप अपनी प्रेगनेंसी को हेल्दी बनाएं, तो इसके लिए आप क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं। एक महिला की प्रेगनेंसी हेल्दी है, ये चीज़ डिपेंड करती है कि महिला की लाइफस्टाइल क्या रहती है। बहुत सारी महिलाएं अपनी लाइफस्टाइल पर बहुत ध्यान देती हैं, अपने खाने पीने के ऊपर ध्यान देती हैं, अपनी एक्टिविटी के ऊपर ध्यान देती हैं, अपने स्क्रीन टाइम यानी कि अपने जो वो फ़ोन है या लैपटॉप है या टीवी है वो कितना देखती हैं, इस चीज़ पर ध्यान देती हैं, अपनी पूरी लाइफस्टाइल को बहुत अच्छे से मैनेज करती हैं, तो इसकी हेल्प से भी उनकी प्रेगनेंसी हेल्दी रहती है। यानी कि अगर आपका जो लाइफस्टाइल है वो पहले से ही हेल्दी है तो इससे आपकी प्रेगनेंसी भी हेल्दी होती है और बेबी भी स्वस्थ होता है। अगर आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी नहीं है, आपको कोई लक्षण नहीं दिखाई दे रहे, तो आपको क्या-क्या चीज़ें करनी चाहिए। नंबर वन, आपको बाहर का कोई भी पैकेट बंद food, preservative food, fast food, junk food या कोल्ड ड्रिंक्स या बाहर का पैकेट बंद जूस, बेकरी फूड या आइसक्रीम्स, केक की कोई भी चीज़ आपको प्रेगनेंसी के दौरान नहीं खानी चाहिए। प्रेगनेंसी के दौरान इन सबको खाने की बहुत ज़्यादा क्रेविंग होती है, मगर अगर आप चाहती हैं आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी हो, शिशु हेल्दी हो, नॉर्मल डिलीवरी के चांस बढ़े, तो आपको कुछ चीज़ों पे कंट्रोल करना होगा। सबसे पहली चीज़ होती है बाहर के खाने पे आपको कंट्रोल करना होगा। कोई भी खाना अगर आप बनाते हैं तो वो घर पर बनाकर खा सकते हैं। कोशिश करें कि वो खाना मैदे से ना बना हो, क्योंकि जब आप कोई भी खाना मैदे से बनाते हैं तो वो चीज़ डाइजेस्ट होने में बहुत टाइम लगाती है। प्रेगनेंसी के दौरान हमारा डाइजेशन कमज़ोर होता है। अगर आप मैदे की चीज़ें खाते हैं तो ये आपको और ज़्यादा इफेक्ट करती है। तो आप बाहर का ना खाएं, घर पर खाएं और घर पर हेल्दी बनाकर ही खाएं।
फ्रूट जूस लेने की बजाय आपको रॉ फ्रूट्स खाने चाहिए। रॉ फ्रूट्स से आपको फाइबर भी मिलता है जो आपकी प्रेगनेंसी को हेल्दी बनाता है, आपके शरीर में फाइबर पहुंचाता है, जिसकी वजह से आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम्स नहीं होती है। नंबर थ्री, आपको सुबह और शाम दो टाइम रेगुलर वॉक ज़रूर करनी चाहिए, खास तौर पे प्रेगनेंसी के टाइम। सुबह वॉक कीजिए, आधा घंटा कीजिए, पैंतालीस मिनट कीजिए, शाम को वॉक कीजिए। इसी के साथ योगा, अगर आप योगा कर सकते हैं तो आपको योगा ज़रूर करनी चाहिए। अगर आप एक्सरसाइज करना चाहते हैं तो डॉक्टर की सलाह लेकर ही एक्सरसाइज शुरू करें। नंबर फोर, हर दो घंटे में कुछ ना कुछ ज़रूर खाएँ। पेट भरकर खाना ना खाएँ, हर दो घंटे में थोड़ा थोड़ा ज़रूर लें। संतुलित आहार लें, पोषक तत्वों से भरपूर डाइट लें, जिससे आपके शरीर में किसी भी पोषक तत्व की कमी ना हो। इसके लिए आप डॉक्टर की हेल्प लेकर भी डाइट चार्ट प्लान कर सकते हैं। नंबर फोर, साफ सफाई का ध्यान रखें। प्रेगनेंसी के दौरान आपको साफ सफाई पर सबसे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। आपको यूरिन इन्फेक्शन ना हो, इस पर आपको ध्यान देना है। साथ ही गर्मी का समय है, पसीना ज़्यादा हो रहा है या ठंडों का समय भी है, तब भी आपको ध्यान रखना है कि आपको साफ सफाई रखनी है। अगर आप नहा नहीं पाते हैं तो आप अपने कपड़े चेंज कर सकते हैं। रोज़ डेली आपको साफ और धुले हुए कपड़ों का ही इस्तेमाल करना चाहिए। बहुत ज़्यादा किसी के साथ फ़ोन पर बात ना करें, अपने विचारों को नकारात्मक ना रखें, यानी कि किसी की बुराई किसी के साथ ना करें। साथ ही कुछ बुरे विचारों वाली चीज़ें ना देखें, बुरे विचारों वाली बातें सुने भी ना, अच्छे विचारों वाली बातें सुने ताकि गर्भ में पल रहे शिशु पर इसका सकारात्मक प्रभाव पड़े। बुक्स पढ़िए, गीता सुनिए, रामायण सुनिए, हो सके तो कुछ बुक राइटिंग कीजिए, कुछ डायरी राइटिंग कीजिए, कुछ पेंटिंग्स ड्रॉ कीजिए। जिस भी काम में आपको खुशी मिलती है वो काम कीजिए और अपने आप को सकारात्मक बनाइए ताकि इसका पॉजिटिव इफेक्ट आपके बेबी पर पड़े, बेबी इंटेलिजेंट हो, बेबी हेल्दी हो और आपकी प्रेगनेंसी भी हेल्दी हो सके। साथ ही गर्भावस्था के दौरान अपने शिशु के साथ पेट पर हाथ फेरकर बातें जरूर कीजिए, क्योंकि इससे आपके और आपके बेबी के बीच संबंध अच्छा बनता है। प्रेगनेंसी के दौरान उल्टी आना, जी मचलना, ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम्स होती हैं जो प्रेगनेंसी के पहले तिमाही में होती है। अगर आपके साथ भी ये चीज़ है तो जिन चीज़ों से आपको वॉमिटिंग होती है वो चीज़ें आपको नहीं लेनी है, कुछ समय के लिए उन चीज़ों को अवॉइड कर देना है। हो सकता है दूसरे तिमाही में आपको वो चीज़ें खाने का मन करे, अगर आपको पहले तिमाही में मन नहीं करता तो आप उन चीज़ों को अवॉइड कर सकते हैं, दूर रख सकते हैं। ऐसा करने से आप नेक्स्ट सेकेंड जो तिमाही होता है उसमें उन चीज़ों का सेवन कर सकते हैं। इससे आपकी प्रेगनेंसी भी हेल्दी होती है और आपको नुकसान नहीं होता। उल्टी ज़्यादा हो तो सुबह नमकीन लें, कुछ नमक लें, नींबू लें, अदरक लें, मगर कुछ नमकीन लें, पानी ना लें और कुछ मीठा ना लें। डॉक्टर की सलाह लें, डॉक्टर जो मेडिसिन दें या डॉक्टर जो आपको आयरन, फॉलिक एसिड या कैल्शियम के सप्लीमेंट्स दें उनको भी आप समय पर लें। अपने अल्ट्रासाउंड टाइम से कराएं और अपने आपकी जो जांचें होती हैं वो टाइम से कराएं। अपना ध्यान रखें और अपने शिशु का भी ध्यान रखें।
आशा करती हूँ इस वीडियो से आपको मदद ज़रूर मिली होगी, तो इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कोई भी सवाल या सुझाव हो तो comment करके ज़रूर लिखिएगा। हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Facebook या यूट्यूब पे आप हमें पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमें फॉलो और subscribe ज़रूर कीजिएगा ताकि प्रेगनेंसी और पेरेंटिंग से जुड़ी ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको मिलती रहें। धन्यवाद, नमस्कार।